Welcome to this channel Sindhu Ghati की सभ्यता। चैप्टर शुरू करने से पहले एक प्रश्न पूछता हूँ मैं आप सभी से। अगर आपसे पूछा जाए कि 10 वर्ष पहले हमारा समाज कैसा था, क्या घटनाएँ घटी थीं, क्या हुआ था, लोग कैसे रहते थे, तो आप क्या करेंगे? तो संभवतः आप जानने के लिए, ये सब जानने के लिए इंटरनेट पर सर्च करेंगे, या 10 साल पहले जो न्यूज़पेपर चलते थे, जो न्यूज़पेपर थे, अगर उनकी कटिंग्स या वो न्यूज़पेपर आपको उपलब्ध हैं, आप वो पढ़ेंगे, उनसे आपको जानकारी मिलेगी 10 साल पहले क्या हुआ था। या 10 साल पहले अगर आप बच्चे थे, छोटे थे, तो आप अपने माता-पिता से या अपने दादा दादी, नाना नानी से पूछेंगे कि उस समय लोग कैसे रहते थे, क्या करते थे, 10 साल पहले या 20 साल पहले की घटनाओं के बारे में जानकारी के लिए। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि 200 साल पहले क्या हुआ था, 200 साल पहले लोगों का जीवन कैसा था, वो कैसे रहते थे, क्या खाते पीते थे, क्या आज के लोगों में और उस समय के लोगों में कुछ अंतर था, उनके खेलों में, उनके रहन सहन में, उनके खाने पीने में क्या डिफरेंट था, तो 200 साल पुरानी जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं तो निश्चित तौर पे आप कोई ना कोई किताब ढूंढेंगे कि उस समय के किसी लेखक ने कोई किताब लिखी हो तो आप उससे पढ़ के जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपसे पूछा जाए कि आज से 1000 साल पहले क्या हुआ था, तो भी आप उसी तरीके से कुछ उस समय के जो स्रोत हैं, इतिहास को जानने के जो स्रोत हैं कि उस समय की कुछ किताबें हो सकती हैं, कुछ विदेशी यात्री अगर आए थे तो कुछ उनके विवरण हो सकते हैं, या कोई लिखित रिकॉर्ड हो सकता है। ये सब चीज़ें जान देखकर, उनको पढ़कर उस समय के क्या कल्चर थी, उस समय क्या लोग पहनते थे, कैसे खाते पीते थे, क्या रहते थे, मनोरंजन के साधन क्या थे, समाज में महिलाओं की क्या स्थिति थी, ये सब आप जान सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि आज से साढ़े चार हज़ार साल पहले, इस चैप्टर में जो हम पढ़ने वाले हैं वो यही है, सिंधु घाटी सभ्यता की प्राचीनता आज से लगभग साढ़े चार हज़ार साल वर्ष पूर्व की है। साढ़े चार हज़ार वर्ष पहले क्या हुआ था, लोग कैसे रहते थे, उनके शहर कैसे थे, उनके गांव कैसे थे, उनके खेलने के साधन क्या थे, मनोरंजन कैसे करते थे, महिलाओं की स्थिति क्या थी, ये सब जानने के लिए साढ़े चार हज़ार वर्ष पुरानी आप कोई किताब ढूंढेंगे या अन्य कोई साधन तलाश करेंगे जिससे आप उस समय के बारे में जानकारी कर पाएँ।
वेरी इंटरेस्टिंग चीज़ आपको यहाँ पे बताएंगे कि आज से साढ़े चार हज़ार साल पहले जो सभ्यता थी, जिसे हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जानते हैं, इसके बारे में ना तो कोई किताब उपलब्ध है और जो उस समय की मोहरें मिली हुई हैं, खुदाई में जो मोहरें मिली हुई हैं, उनमें जो लिखा हुआ है उसको आज तक पढ़ा नहीं गया है। तो उस समय की जानकारी कैसे की जाए, कैसे लोगों के जीवन के बारे में, सार्वजनिक जीवन के बारे में, सामाजिक जीवन और धार्मिक जीवन के बारे में पता किया जाए। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो साढ़े चार हज़ार वर्ष पहले जो यह सभ्यता थी, इसको जानने के हमारे पास जो साधन है वो साधन बहुत ही सीमित हैं। 1921 में क्या हुआ था, वर्ष 1921 में हड़प्पा नामक स्थान पे कुछ विशेष प्रकार की ईंटें देखी गईं। तो जिस विद्वान ने ये देखी, जिस विद्वान ने ये देखी तो उन्होंने अनुमान लगाया कि ये कोई सामान्य ईंटें नहीं हैं, ये कुछ विशेष हैं। तो जब वहाँ पे उन्होंने खुदाई करवाई तो देखा पूरा का पूरा शहर मिला वहाँ पे, हड़प्पा शहर। तो सबसे पहले वर्ष 1921 में हड़प्पा शहर की खुदाई हुई थी, यह हड़प्पा शहर खोजा गया था। इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हम लोग हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जानते हैं। तो हम लोग ये चर्चा कर रहे थे कि उस समय की जानकारी के स्रोत क्या हैं। देखिए, बहुत ज़्यादा स्रोत नहीं है, सीमित स्रोत हैं। उस समय खुदाई में, उसके बाद जब अन्य शहरों की आसपास के क्षेत्रों की खुदाई की गई तो उस खुदाई में जो भी चीज़ें मिली हैं, जो मोहरें मिली हैं, जो मूर्तियाँ मिली हैं और जिस प्रकार के मकान मिले हैं खुदाई में, उन सभी से जो इतिहासकार हैं वह निष्कर्ष निकालते हैं कि उस समय का जीवन कैसा था, लोग कैसे लेन देन करते थे, क्या व्यापार करते थे, कैसा सामाजिक या आर्थिक जीवन था। तो एक प्रश्न आपका बहुत महत्वपूर्ण यहाँ से बनता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी के स्रोत क्या हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण स्रोत पुरातात्विक स्रोत हैं। ध्यान रखिएगा, यह प्रश्न आपके पेपर में भी पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में जानकारी के स्रोत क्या हैं। पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत क्या होते हैं? पुरातात्विक स्रोत वे स्रोत होते हैं जो उत्खनन से प्राप्त होते हैं, भौतिक स्रोत होते हैं। ये ये साहित्यिक विवरण नहीं है, ये किसी विदेशी यात्री का विवरण नहीं है, यह किसी राजा के द्वारा लिखाया गया अभिलेख नहीं है जिससे जानकारी प्राप्त की जा सके। यह वे वस्तुएं हैं जो खुदाई से, उत्खनन से मिली हैं और जिनके आधार पर इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है।
अब दूसरा प्रश्न यह है कि सिंधु घाटी सभ्यता कितनी प्राचीन थी, कितनी पुरानी सभ्यता है ये, या कितने पुराने समय की बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि आज से लगभग साढ़े चार हज़ार साल पहले, परंतु जो आप किताबों पर लिखा हुआ देखेंगे वह लिखा रहता है, आ, कुछ इस तरीके से लिखा रहता है पच्चीस सौ बीसी, मतलब दो हज़ार पाँच सौ बीसी लिखा हुआ है। क्या मतलब ये सभ्यता आज से ढाई हज़ार वर्ष पहले की है? नहीं, ये बीसी में लिखा हुआ है, इसका मतलब ईसा मसीह के जन्म के ढाई हज़ार साल पहले की बात है। और इस समय कितना सन चल रहा है? इस समय दो हज़ार बीस चल रहा है। तो दो हज़ार बीस साल ये हो चुके हैं, ईसा मसीह के जन्म के बाद दो हज़ार बीस साल हो चुके हैं, और सॉरी दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, दो हज़ार बीस साल ये बीत चुके हैं और ईसा मसीह के जन्म के ढाई हज़ार साल पहले की बात हो रही है। तो टोटल ये पैंतालीस सौ वर्ष हो चुके हैं। तो इस सभ्यता की प्राचीनता अर्थात ये सभ्यता ढाई हज़ार वर्ष, दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ बीसी पुरानी है। आइए अब इस सभ्यता के बारे में हम और चीज़ें जानते हैं। हम लोग इस तरीके से पढ़ेंगे कि बहुत सारी चीज़ें जो स्वयं खुद ब खुद आपको याद हो जाएंगी और इस पीडीएफ में जो भी चीज़ें शामिल की गई हैं उनको आप बहुत ध्यान से पढ़िएगा, वो सारी चीज़ें वो शामिल की गई हैं जो आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए आइए शुरू करते हैं। देखिए जैसा कि आपकी स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, लिखा हुआ है ईसा पूर्व लगभग ढाई हज़ार साल पहले सिंधु नदी के तट पर एक समृद्ध सभ्यता का उदय हुआ जो आगे चलकर उत्तर पश्चिम और पश्चिम भारत के विशाल भाग में फैल गई, जिसे हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में जाना जाता है। सर्वप्रथम 1921 में हड़प्पा नामक स्थान से ही इस संस्कृति के संबंध में जानकारी मिली थी। हड़प्पा रावी नदी के तट पर पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा के उत्खननकर्ता दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स थे। आप इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा, इसमें बहुत से प्रश्न बन रहे हैं, उन प्रश्नों को मैं अंडरलाइन भी कर दूंगा। जैसे देखिए 1921 में हड़प्पा नामक स्थान से इस संस्कृति की खोज हुई थी। हड़प्पा कहाँ पर स्थित है? रावी नदी के तट पर। यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता है, तो आप इसमें कंफ्यूज कर सकते हैं कि हड़प्पा सिंधु नदी के तट पर स्थित होगा, पर यह गलत है, हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है। आगे देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का भौगोलिक विस्तार। सिंधु घाटी सभ्यता का भौगोलिक विस्तार, भौगोलिक विस्तार इसका मतलब है कि सिंधु घाटी सभ्यता कितने बड़े क्षेत्र में फैली हुई थी, यह इस सभ्यता का विस्तार कहाँ से लेके कहाँ तक था। तो आपको बता दें इस सभ्यता का विस्तार भारत में और पाकिस्तान में दोनों ही जगह है। ये देखिए, ये इस भारत का मैप है, और ये उसी से लगा हुआ पाकिस्तान। तो इस सभ्यता का जो विस्तार था वो भारत और पाकिस्तान दोनों में, यहाँ से कुछ इस तरीके से, जिसमें भारत के गुजरात, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, पंजाब और पाकिस्तान का सिंध प्रांत और पंजाब, इन क्षेत्रों में यह सभ्यता फैली हुई थी। इस सभ्यता के विस्तार के लिए हम आपको एक चित्र दिखा रहे हैं, इसको आप देखिए। देखिए, इस चित्र में दिखाया गया है कि पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, इन चारों दिशाओं में जो सभ्यता के सभ्यता का जो विस्तार था, जो सभ्यता का अंतिम शहर था, वह कौन सा था। उत्तर में जैसा कि आप देख पा रहे हैं, उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तर में स्थित शहर था। पश्चिम में देखिए सुतका गेंडोर, यह पाकिस्तान के सॉरी यह पाकिस्तान में स्थित शहर है सुतका गेंडोर। यह पश्चिम में सिंधु घाटी सभ्यता का अंतिम शहर या अंतिम स्थल है। पूरब में देखिए आलमगीरपुर, आलमगीरपुर पूर्व में स्थित है, यह मेरठ में स्थित है उत्तर प्रदेश में। यह सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्वी स्थान, सबसे पूर्वी स्थान है। और दक्षिण में देखिए दायमाबाद, दायमाबाद महाराष्ट्र में नर्मदा नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिण में बसा हुआ शहर है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि यह सभ्यता सिंधु नदी के इर्द गिर्द चारों ओर एक बहुत बड़े क्षेत्र में फैली हुई थी। इस सभ्यता के बहुत सारे महत्वपूर्ण शहर थे जो खुदाई में मिले हुए हैं। इसमें आप इस अपनी स्क्रीन पे आपको शहरों को देख पा रहे होंगे। जैसे ये देखिए मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, कोटदीजी, कालीबंगा, बलावनी, राखीगढ़ी और धौलावीरा, सुरकोटदा, लोथल, रंगपुर, ये सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं। इन शहरों की खुदाई से ही बहुत सारे जो अवशेष मिले हैं उस सभ्यता के, जो भी खुदाई में चीज़ें, जो वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, उन वस्तुओं के आधार पर ही अनुमान लगाया जाता है कि लोग बागों का जीवन कैसा था। इन शहरों के बारे में और उस सभ्यता के बारे में आइए हम लोग और आगे जानते हैं। ये देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार दिया हुआ है, इसको आप देख सकते हैं और इसको याद कर लें बिल्कुल। सिंधु घाटी सभ्यता का भौगोलिक विस्तार, ये देखिए पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, जो अभी हमने आपको बताया। पूरब में आलमगीरपुर मेरठ, पश्चिम में सुतकागेंडोर पाकिस्तान, उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिण में दायमाबाद महाराष्ट्र। यह सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम में विस्तार था।
अब देखते हैं हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता का नगर नियोजन। तो पढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि सिंधु घाटी सभ्यता के नगर, यह एक नगरीय सभ्यता थी। सबसे पहले एक प्रश्न आपका बनता है, क्या सिंधु घाटी सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी या नगरीय सभ्यता थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। कल्पना कीजिए कि आज से साढ़े चार हज़ार वर्ष पहले भी जो सभ्यता थी उसमें नगरों का अस्तित्व था, वहाँ पर नगर हुआ करते थे। और आपको जानकर बहुत आश्चर्य होगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है कि ये नगर बड़े नियोजित, सुनियोजित नगर थे। हम आज जब अपने आसपास देखते हैं तो हमें बहुत सारे अनियोजित और अव्यवस्थित शहर दिखाई देते हैं, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों की यह बहुत बड़ी विशेषता थी कि ये जो नगर थे बहुत नियोजित ढंग से बनाए गए थे। ये किस तरीके से नगर बने हुआ करते थे? ये जो नगर हुआ करते थे ग्रिड पैटर्न पर। ग्रिड पैटर्न आप समझते हैं, ग्रिड पैटर्न एक शतरंज की तरह होता है। ग्रिड पैटर्न देखिए, ये ये ग्रिड पैटर्न है, एक तरह से ग्रिड पैटर्न है ये। ग्रिड पैटर्न में क्या होता था कि सड़कें एक दूसरे को समकोण पे या 90 डिग्री पे इस तरीके से काटती थीं। ये ग्रिड पैटर्न है, सड़कें एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटती थीं। आयताकार 90 डिग्री पर काटने वाली सड़कें हुआ करती थीं, मुख्य सड़कें, और इन सड़कों से कुछ सड़कें अंदर की तरफ भी जाया करती थीं, कुछ इस तरीके से ये छोटी सड़कें हुआ करती थीं। और क्या हुआ करता था, सड़क के किनारे नालियाँ हुआ करती थीं। ये नालियाँ, छोटी-छोटी नालियाँ जो हर घर से जो निकलने वाला पानी हुआ करता था उसको बहाकर जो बड़ी सड़क के किनारे मुख्य नाली हुआ करती थी उसमें पानी डाल देती थी, और वह पानी बड़ी सड़क के किनारे जो नालियाँ हुआ करती थी सड़क के शहर के बाहर उस पानी को निकाल देती थी। यह नालियाँ ढकी हुई ढकी हुई होती थीं। और जो सिंधु सभ्यता के घर हुआ करते थे, इन घरों का दरवाज़ा पीछे की तरफ होता था, मुख्य सड़क में सामने की तरफ न होके पीछे की तरफ हुआ करता था। घर जो बने हुआ करते थे, घर में जो निर्माण सामग्री का प्रयोग होता था वह पकी हुई ईंटों का और कुछ लकड़ी का भी प्रयोग किया जाता था उस समय। तो आइए जानते हैं इसमें क्या-क्या है। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। नगर आयताकार ग्रिड पैटर्न, जो भी चीज़ें अंडरलाइन करें उनको आप याद रखिए क्योंकि ये प्रश्न पेपर में पूछी जाने वाली हैं। नगर आयताकार ग्रिड पैटर्न, ग्रिड पैटर्न आपसे पूछा जा सकता है। ग्रिड पैटर्न पर आधारित थी। सड़क के उत्तर दक्षिण, सॉरी, सड़क उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम दिशा में जाती थीं और एक दूसरे को 90 अंश पर काटती थीं। यहाँ पर संपूर्ण लिखा हुआ है, इसको समकोण पढ़िए। समकोण पर काटती थीं। विशाल सड़कें नगर को अनेक खंडों में विभाजित करती थीं। जैसा कि हमने आपको बताया कि ये जो सड़कें होती थीं 90 डिग्री पे एक दूसरे को काटती थीं और ग्रिड पैटर्न था।
आगे देखिए, नगर दो भागों में विभाजित था, गढ़ या किला तथा निचला भाग। महत्वपूर्ण बात है, जो सिंधु सभ्यता के जितने भी नगर मिले हुए हैं वो दो भागों में विभाजित हुआ करते थे। एक गढ़ किला जिसे गढ़ कहते थे या किला कहते थे, और दूसरा निचला भाग। पहले भाग में ऊंचाई पर स्थित गढ़, देखिए इस तरीके से बने होते थे। ये गढ़ या किला और ये निचला शहर। ये जो पहला वाला भाग है ये ऊंचाई पर स्थित हुआ करता था कुछ, और जो दूसरा भाग है ये कुछ नीचे स्थित हुआ करता था। तो पहले वाले भाग को गढ़ या किला कहते थे। गढ़ या किला का उपयोग विशाल भवनों जैसे अन्नागार, प्रशासनिक भवन, स्तंभों वाला हॉल आदि के लिए किया जाता था। तो ये जो गढ़ था इसका उपयोग आप समझ सकते हैं कि जो बड़े भवन हुआ करते थे, जैसे अन्नागार बताया, अन्नागार जहाँ पे एक तरीके का खाद्यान्न का गोदाम समझिए आप, इसको खाने को जो अनाज हुआ करता था, पैदा होता था अनाज, उसको संरक्षित रखने के लिए अन्नागार का इस्तेमाल होता था। और प्रशासनिक भवन जो मान सकते हैं कि शासक वर्ग ऊपर ऊपरी हिस्से में जो गढ़ था वहाँ पे रहते थे। प्रशासनिक कार्यों का देखभाल वहीं से की जाती होगी। तो आगे देखिए, गढ़ किला पश्चिमी छोर पर स्थित होता था, जबकि निचला नगर पूर्वी छोर पर स्थित होता था। निचले भाग का उपयोग सामान्यतः मजदूरों और आम जनता के रहने वाले भवनों के लिए किया जाता था। तो आप नगर की संरचना अच्छे से समझ गए होंगे कि नगर किस तरीके के बने होते थे। नगर दो भागों में बटा भी होता था। आइए आगे देखते हैं। निर्माण के लिए मिट्टी की पकी ईंटों का प्रयोग किया जाता था। निर्माण के लिए मिट्टी की पकी ईंटें इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा, जो भी चीज़ें अंडरलाइन करें। देखिए, यद्यपि कालीबंगा में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया है, कालीबंगा में कच्ची ईंटों का प्रयोग इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता के लगभग सभी शहरों में पकी हुई मिट्टी की ईंटों का प्रयोग किया गया है, जबकि कालीबंगा कालीबंगा एक सिंधु घाटी सभ्यता का शहर है जहाँ पर निर्माण के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया है। ईंटों को जोड़ने के लिए जिप्सम के गारे का प्रयोग किया जाता था। ये भी इम्पोर्टेंट है। देखिए प्रश्न कैसे बनते हैं, आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को निम्नलिखित में से किसका ज्ञान नहीं था या किसका ज्ञान था। ए पकी हुई पकी हुई ईंटों का, बी जिप्सम, सी लोहे, इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे देखा हमने कि जिप्सम के गारे का उपयोग करते थे, तो इसका मतलब उनको जिप्सम का ज्ञान था।
आगे देखिए, हड़प्पा सभ्यता की एक अन्य विशेषता उन्नत जल निकासी व्यवस्था थी, जो हमने अभी आपको पहले बताया कि हर घर से निकलने वाली छोटी नालियाँ सड़क के किनारे बड़ी नाली में मिलती थी और वह बड़ी नाली शहर के बाहर पानी को छोड़ती थी। तो यह एक उन्नत जल निकासी व्यवस्था थी। प्रत्येक घर से निकलने वाली छोटी नालियाँ मुख्य सड़क के साथ चलने वाली बड़ी नालियों से जुड़ी होती थी। नियमित साफ सफाई और रख रखाव के लिए नालियों को ढका जाता था। आइए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल, ये देखिए, इसमें बहुत जो महत्वपूर्ण स्थान है उनमें उस जगह का नाम, किस नदी के तट पर स्थित थे, उनको किस सन में खोजा गया या उनमें खुदाई किस सन में की गई और किसने की, और वर्तमान में वो जो शहर है वो कहाँ पर स्थित है। ये आपको एक टेबल दी गई है, ये आपको याद ही करना होगा, जैसे भी इसको आप याद करें। देखिए एक बार हम आपको पढ़ के बताते हैं। हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता, इसमें कंफ्यूज मत होइए, यह सिंधु नदी के तट पर नहीं है, यह रावी नदी के तट पर है। सबसे पहले 1921 में इसकी ही खोज की गई थी। इसके उत्खनन करता थे दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स। इसमें वक्त लिखा है, आप लोग इसे वत्स पढ़िए। और इसकी वर्तमान स्थिति मोंटगोमरी जिला पाकिस्तान, ठीक है, हड़प्पा इस समय पाकिस्तान में स्थित है। दूसरा महत्वपूर्ण स्थल है मोहनजोदड़ो। शायद मोहनजोदारो करके एक फिल्म का नाम भी है, एक फिल्म भी आई थी। तो यह मोहनजोदड़ो शहर सिंधु सिंधु नदी के तट पर है। इसकी खोज 1922 में राखल दास बनर्जी, यह भी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। सारे नहीं याद रख सकते हैं तो कम से कम हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, इनकी खोज कब हुई, किस नदी के तट पे हैं और किसने इनकी खोज की, चूँकि ये शुरुआत के दो स्थल हैं, इनको ज़रूर याद रखिएगा। इसके बाद जो स्थल दिए गए हैं ये भारत के किस प्रांत में हैं, इसको आप बिल्कुल रट लीजिए। कालीबंगा घग्गर नदी के तट पर 1931 में बीबी लाल और वी के थापर ने इसकी खोज की थी। ये पाकिस्तान के, सॉरी ये गलत लिखा हुआ, कालीबंगा राजस्थान में था। कालीबंगा, इसको सही कर लीजिए, कालीबंगा भारत के राजस्थान शहर में है। अगला स्थान देखिए, रंगपुर मादर नदी के तट पर है। उन्नीस सौ तिरपन में रंगनाथ राव ने इसकी खोज की थी और यह गुजरात के काठियावाड़ जगह पर स्थित है। चन्हूदड़ो यह भी पाकिस्तान में स्थित है, सिंधु नदी के तट पर। रोपड़ और लोथल महत्वपूर्ण स्थल हैं। रोपड़ सतलज नदी के तट पर है। उन्नीस सौ तिरपन में यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी और लोथल भोगवा नदी के तट पर है। रंगनाथ राव ने इसकी खोज की थी और गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में ये स्थित है। इसमें जो भारत में जो शहर हैं, कालीबंगा है, रोपड़, लोथल, रंगपुर, यह आपसे इस तरीके से प्रश्न में पूछे जा सकते हैं कि एक तरफ शहर का नाम दिया होगा और दूसरी तरफ नदियों का नाम, और आपको मैच करना होगा कि कौन सा शहर किस नदी के तट पर स्थित है, या एक और शहर का नाम और दूसरी तरफ भारत के उस प्रदेश का नाम जहाँ पर वह शहर स्थित है। इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से पढ़ना जरूरी है। देखिए दो शहर और हैं, आलमगीरपुर, बनावली और धौलावीरा। इनको देख लीजिए, ये आलमगीरपुर लिखा हुआ है हिंडन, हिंडन नदी के तट पर है। आलमगीरपुर जो हमने अभी आपको बताया था कि यह सबसे पूर्वी शहर, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी शहर है, जो मेरठ में हिंडन नदी के तट पर स्थित है। बनावली हरियाणा में स्थित है और धौलावीरा गुजरात में। अब आइए आगे देखते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में कौन-कौन सी वस्तुएं मिली हैं और उन वस्तुओं के आधार पे ही यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि उनका जीवन कैसा था, मतलब वह किन की पूजा करते थे, व्यापार किस तरीके से करते थे और किन वस्तुओं को खाते पीते थे और मनोरंजन के उनके साधन क्या थे। तो यह सारी चीज़ें, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही आपको बताया कि पुरातात्विक स्रोत हैं, जो खुदाई में वस्तुएं मिली हैं उनके आधार पर ही निष्कर्ष निकाले गए हैं। आइए देखते हैं कुछ मोहरें मिली हैं तो उन मोहरों का इस्तेमाल किस लिए किया जाता था और वह किस तरीके की मोहरें हैं। देखिए मोहरें हड़प्पा सभ्यता के कई स्तरों से अलग-अलग आकार व प्रकार की मोहरें मिली हैं। अधिकांश मोहरें वर्गाकार व त्रिकोणीय हैं, कहीं-कहीं यह आयताकार और वृत्ताकार भी प्राप्त हुई हैं। यद्यपि मोहरें बनाने के लिए नदी तल में पाए जाने वाले मुलायम पत्थर स्टेटाइट का सर्वाधिक उपयोग किया जाता था, परंतु इसके अलावा तांबा और टेराकोटा और सोने और हाथी के दांत के भी मोहरें मिली हुई हैं।
तो यह इम्पोर्टेंट है कि हड़प्पा सभ्यता में किस किस चीज़ की मोहरें मिली हुई हैं। सोने की भी मिली हैं, हाथी दांत की भी मिली हैं, टेराकोटा, टेराकोटा बता दें आपको, पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहते हैं, तांबे की भी मिली हैं और स्टेटाइट की मिली हैं। सर्वाधिक मोहरें किसकी मिली हैं? स्टेटाइट, या नदी के तल में जो पाया जाने वाला मुलायम पत्थर जो होता है स्टेटाइट, उसकी सर्वाधिक मोहरें मिली हैं। यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है। एक प्रश्न आपसे ये पूछा जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता में पाई जाने वाली सर्वाधिक मोहरें किसकी हैं? स्टेटाइट, तांबा, सोना या हाथी दांत? तो देखिए स्टेटाइट को हाईलाइट भी किया हुआ है, बाकी इन सब चीज़ों की मोहरें मिली हुई हैं। देखिए ध्यान देने बात है, क्या यहाँ पे लोहे की कोई सामग्री मिली है? नहीं। ध्यान रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था या लोहे की खोज उन्होंने नहीं की थी। आगे देखिए, अधिकांश मोहरों पर, सॉरी यहाँ पर मुद्दों लिखा है, आप इसको मोहरें पढ़िएगा, अधिकांश टाइपिंग मिस्टेक है, अधिकांश मोहरें, अधिकांश मोहर चित्राक्षर लिपि या पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, इसको हाईलाइट कर दिया है, इसको बहुत ध्यान से पढ़िए, में मुद्रा लेख भी हैं। मतलब जो मोहरें मिली हुई हैं उनमें पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट में लिखा हुआ भी है कुछ, लेकिन अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि इस सभ्यता के बारे में कुछ भी ऐसा नहीं मिला है जिसको पढ़ के जानकारी की जा सके। जो मोहरें मिली हुई हैं उनमें लिखा हुआ है, कुछ कुछ चित्र भी बने हुए हैं और कुछ लिखा भी हुआ है, पर उसको आज तक पढ़ा नहीं जा सका। जब पढ़ नहीं सकते हैं तो पता नहीं कर सकते हैं कि इसमें क्या लिखा और उस समय क्या होता था। तो आपसे एक प्रश्न यहाँ बनता है कि पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट किस काल की है? आगे भी इसमें आपको ऑप्शन दे सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता या वैदिक सभ्यता या महाजनपद काल, इस तरीके से आपको अलग-अलग ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट जो मिली है वो सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरों में मिली हुई है। देखिए और क्या है मोहरों में, मोहरों की सतह को, सतह पर कुबड़दार बैल, गेंडा, बाघ, हाथी, भैंस, बकरी, मगरमच्छ आदि के चित्र उत्कीर्ण हैं। हालांकि किसी भी मोहर पर गाय का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। देखिए इसको हमने हाईलाइट कर दिया है। पूछा जा सकता है सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरों पर किस जानवर का कोई भी चित्र नहीं मिला है, तो गाय का कोई चित्र या साक्ष्य नहीं मिला है। मोहरों पर एक, एक ओर पशु या मानव की आकृति है और दूसरी ओर मुद्रा लेख या दोनों ओर मुद्रा लेख हैं।
कई विद्वानों का यह मानना है कि टिग्रिस यूफ्रेटस घाटी की मेसोपोटामिया के लोग सिंधु घाटी सभ्यता को मेलुहा कहते थे। मेसोपोटामिया में सिंधु घाटी की कई मोहरें मिली हैं। देखिए, यह जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है, है तो इस सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरें मिली हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ के लोग वहाँ के लोगों से क्या करते थे, व्यापार करते रहे होंगे, आते जाते रहे होंगे, कुछ वस्तुओं का आदान प्रदान करते होंगे, तभी तो यहाँ की मोहरें वहाँ पर पहुँची हैं। ठीक है, तो आपसे यह प्रश्न पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है कि क्या सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार करते थे? जी हाँ, बिल्कुल करते थे, और मेसोपोटामिया के लोगों के साथ व्यापार भी करते थे। और जो हाईलाइट किया है वर्ड मेलुहा, तो आपसे पूछा जा सकता है कि मेसोपोटामिया के लोग सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को क्या कहते थे? तो वे सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को और इस सभ्यता को मेलुहा के नाम से जानते थे। देखिए, वही बात इसमें दी हुई है, मोहरों का मुख्य रूप से व्यावसायिक कार्यों में उपयोग किया जाता था। मेसोपोटामिया में सिंधु घाटी की मोहरें मिलने से अनुमान लगाया जाता है कि इनका उपयोग व्यापार के लिए किया जाता था। कुछ मोहरें शवों के ऊपर मोहरें पाई गई हैं, जिससे यह पता चलता है कि इनका उपयोग ताबीज के रूप में किया जाता था। कुछ मोहरों पर गणितीय आकृतियां मिली हैं, तो संभवतः यह अनुमान लगाया जाता है कि कुछ शैक्षणिक उद्देश्यों के लिए या सिखाने के लिए भी इन मोहरों का उपयोग किया जाता रहा होगा। ये देखिए, अब अपनी स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे कुछ मोहरें हैं, पशुपति की मोहर और कालीबंगा से मिली हुई कुछ मोहरों की तस्वीर है, पशुपति की मोहर। इसमें आप ना समझ पा रहे हैं तो देखिए, इसमें एक ऐसा मुकुट पहने हुए एक व्यक्ति बैठा है जिसमें मुकुट में दो सींगें दिखाई दे रही हैं और उसके चारों तरफ देखिए ये हाथी है और ये शायद गैंडा है, तो दो जानवर इस तरफ हैं और दो जानवर इस तरफ, और ऊपर देखिए ये ये कुछ लिखा हुआ है चित्राक्षर लिपि में, है ना। और ये व्यक्ति है जो पलथी मार के बैठा हुआ है मोहरे में। पशुपति की मोहर है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण मोहर है सिंधु घाटी सभ्यता की। तो ये जो स्क्रिप्ट लिखी हुई है इसी को हम बोलते हैं पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, इसे आज तक पढ़ा नहीं जा सका है। और देखिए कालीबंगा से मिली कुछ मोहरें हैं, इनमें भी आप देख सकते हैं कि कुछ जानवरों की तस्वीरें हैं और इसमें कुछ ऊपर लिखा हुआ है इस तरीके से। तो ये हैं कुछ उस समय की मोहरें जो आपको दिखाई ताकि आप याद रख सकें। आइए और देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में और क्या चीज़ें मिली हुई हैं। कांस्य मूर्तियाँ, कांसे की भी मूर्ति मिली हुई है। कांसा एक मिश्र धातु होता है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि कांसा किसकी और किसकी, किस, किन दो धातुओं को मिलाकर कांसा बनाया जाता है। हड़प्पा सभ्यता में व्यापक पैमाने पर कांसे की ढलाई की प्रथा से मूर्तियां बनाई जाती थीं। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कांसा मिश्र धातु थी। तो आपसे एक प्रश्न सीधे सीधे पूछा जा सकता है कि क्या हड़प्पा सभ्यता के लोगों को मिश्र धातु का ज्ञान था? क्या वह दो धातुओं को मिलाकर एक नई मिश्र धातु तैयार कर सकते थे? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते थे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि कांसे की मूर्तियां बनाई जाती थीं। यह तकनीकी लुप्त मोम लुप्त मोम तकनीकी कहलाती थी। नर्तकी की विश्व विश्व की सबसे पुरानी कांसे की मूर्ति है जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। नर्तकी की मूर्ति मोहनजोदड़ो से, एक प्रश्न है ये आपको पूछा जा सकता है, नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली हुई है? तो मोहनजोदड़े जोदड़ो से कांसों सॉरी मोहनजोदड़ो से कांसे की मूर्ति नर्तकी की मिली हुई है। ये देखिए, ये आप अपनी स्क्रीन पे इस मूर्ति को देख सकते हैं। यह महज चार इंच की मूर्ति है शायद। तो कांस्य मूर्तियां मिली हुई हैं, तो कांस्य मूर्तियां क्या दर्शाती हैं? दर्शाती हैं कि ये लोग मनोरंजन के लिए नृत्य और संगीत भी करते रहे होंगे, हैं, है ना। कांस्य मूर्तियां ये दर्शाती हैं। नर्तकी की मूर्ति का मतलब ये है कि नृत्य और संगीत उस समय प्रचलन में रहा होगा। देखिए यहाँ पर एक शब्द आया है लुप्त मोम तकनीकी, है ना। लुप्त मोम तकनीकी क्या होती है? इस तकनीकी से मूर्तियां बनाई जाती थीं। यह तकनीकी बहुत अजीबोगरीब तकनीकी है। इसमें क्या किया जाता था कि मोम की एक मूर्ति बनाई जाती थी पहले, तो मोम की मूर्ति बनाने के बाद उसके ऊपर मिट्टी का लेपन किया जाता था, मतलब उसके ऊपर मिट्टी की मूर्ति बनाई जाती थी या उसको मिट्टी से ढक दिया जाता था। उसके बाद क्या करते थे, उसके बाद उसको पकाते थे आग में। आग में पकाने पे क्या होता था, जो मिट्टी होती थी वह ऊपर की ठोस हो जाती थी, है ना। और मिट्टी ऊपर की ठोस हो जाने के बाद क्या करते थे, उसमें एक छोटा सा छेद करके जो अंदर मोम भरी रहती थी उसको निकाल लिया जाता था। और उस मोम को निकालने के बाद उस छेद से जो धातु होती थी, धातु को पिघला के भर दिया जाता था। तो धातु उसी मूर्ति के शेप में आ जाती थी। और धातु को भरने के बाद जब वो ठंडी हो जाती थी तो ऊपर से जो मिट्टी का लेप था जिसको पका लिया गया था, इसको तोड़ के अलग कर लिया जाता था और वह मूर्ति बन जाती थी। यह तकनीकी लुप्त मोम तकनीकी कहलाती थी। आइए और देखते हैं कांसे की मूर्ति के अलावा क्या मिला था।
टेराकोटा मूर्तियाँ। टेराकोटा मूर्तियाँ बनाने के लिए पकी हुई मिट्टी का उपयोग किया जाता था। कांसे की मूर्तियों की तुलना में टेराकोटा की मूर्तियाँ कम हैं एवं आकार और रूप में भद्दी हैं। इसको आप ग्रुप लिखा है, ये रूप है, आकार और रूप में भद्दी हैं। सामान्यतः टेराकोटा का खिलौने, पशु की मूर्तियाँ, छोटी गाड़ियाँ, पहिए आदि बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था। तो आप समझ सकते हैं कि जो टेराकोटा की जो मूर्तियाँ बनती थीं यह कांसे की तुलना में कम मूर्तियाँ हैं और इनका उपयोग खिलौने बनाने के लिए या पशु की मूर्तियाँ बनाने के लिए किया जाता था। टेराकोटा अर्थात पकी हुई मिट्टी की बनी मातृ देवी की मूर्तियाँ अनेक स्थलों से मिली हुई हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पकी हुई मिट्टी की बनी मातृ देवी की मूर्ति है ना, मातृ देवी की मूर्ति आपसे पूछा है क्या वह कांसे की है? नहीं, वह टेराकोटा की है, है ना, पकी हुई मिट्टी की। मातृ देवी की मूर्ति अनेक स्थानों से मिली हुई है। संभवतः मातृ देवी की पूजा समृद्धि के लिए की जाती थी, वह उर्वरता की देवी भी थी। तो इससे हमें पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मातृ देवी की पूजा करते थे। आइए आगे देखते हैं। मिट्टी के बर्तन या जिन्हें हम लोग मृदभांड कहते हैं। देखिए ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, मोहनजोदड़ो से मिली हुई एक मातृ देवी की मूर्ति है। यह टेराकोटा की बनी हुई है या पकी हुई मिट्टी की बनी हुई है। अब आगे देखिए मृदभांड या मिट्टी के बर्तन। यहाँ से दिया है, उत्खनन में उत्खनन में प्राप्त मृदभांडों को या मिट्टी के बर्तनों को मोटे तौर पर दो प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कौन-कौन से? चित्रित मृदभांड और सादे मृदभांड। सादे मृदभांड वे होते थे जिनको रंगा नहीं जाता था। चित्रित मृदभांड क्या होता था कि जो मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे, है ना, तो इनको रंगने के लिए लाल रंग से इनको रंग रंग दिया जाता था और लाल रंग से रंगने के बाद इसमें काले रंग से कुछ चित्र बनाए जाते थे, आकृतियाँ बनाई जाती थीं। तो इस तरीके से जो बर्तन मिले हैं उनको चित्रित मृदभांड कहते हैं और कुछ सादे बर्तन मिले हुए हैं तो सादे बर्तनों को रंगा नहीं जाता था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो बर्तन मिले हुए हैं उनमें किन रंगों का प्रयोग किया गया है, तो उसमें लाल और काले रंगों का प्रयोग किया जा किया गया है। आगे देखिए, चित्र मृदभांडों को लाल व काले मृदभांड भी कहते हैं क्योंकि इनमें पृष्ठभूमि को रंगने के लिए लाल रंग का प्रयोग किया जाता था और चमकदार काले रंग से डिजाइन और आकृतियां बनाई जाती थीं। वृक्ष, पक्षी और पशुओं की आकृतियां बनी होती थीं।
अब इन बर्तनों का उपयोग किस लिए किया जाता था? मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग अनाज और पानी के भंडारण जैसे घरेलू कार्यों के लिए और सजावटी प्रयोजनों के लिए किया जाता था। कुछ आभूषण भी मिले हुए हैं, वो भी देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग आभूषण बनाने के लिए मूल्यवान धातुओं, रत्नों, हड्डियों और यहाँ तक कि पकी मिट्टी जैसी सामग्री का उपयोग करते थे। पुरुष और महिलाएं दोनों ही आभूषणों का प्रयोग करते थे। देखिए, ये सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने बहुत कुछ जाना। अब बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है वो ये सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त महत्वपूर्ण वस्तुएं और उनके स्थान, कौन-कौन सी वस्तुएं या कौन-कौन सी आकृतियां या संरचनाएं, किस प्रकार के घर कहाँ से मिले हैं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। आपके जो सिंधु घाटी सभ्यता से प्रश्न आने की संभावना है वह यहीं से। आइए देखते हैं। देखिए, एक तरफ वस्तुएं दी हुई हैं और दूसरी तरफ स्थल या किस जगह से वह मिले हुए हैं। इससे पहले भी हमने कुछ वस्तुओं की चर्चा की है, जैसे कांसे की मूर्ति अंडरलाइन है, आप देख सकते हैं, मोहनजोदड़ो से मिली हुई है, है ना। तो आप इसको चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें या इसको बार-बार देखें, इसको याद करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, वस्तुओं में क्या है, बृहत स्नानागार। बृहत स्नानागार एक ऐसी विशाल आकृति या एक तालाब नुमा संरचना थी जो पक्की बनी हुई थी, पकी हुई ईंटों की पक्की बनी हुई थी और यहाँ पे शायद सामूहिक स्नान किया जाता रहा होगा, ऐसा निष्कर्ष है। अन्नागार, अन्नागार के बारे में हमने आपको बताया कि जहाँ पे अनाज का भंडारण किया जाता था। मातृ देवी की मूर्ति, कांसे की नर्तकी की मूर्ति बहुत इंपॉर्टेंट है। राजमुद्रांक, तीन मुख वाले पुरुष की ध्यान मुद्रा वाली मोहर, है ना, ये सारी चीज़ें मोहनजोदड़ो से मिली हुई हैं। दूसरा देखिए, ताबूतों के समाधान के साक्ष्य, है ना। समाधान का मतलब होता है कि मृत्यु के बाद अंतिम संस्कार किस तरीके से करते थे, समाधान, है ना। तो ताबूत के साथ जो समाधान करते थे, है ना, ताबूत में रख के लोगों को ज़मीन में दफनाया जाता था, उसके साथ कब्रिस्तान, शंख का बना बैल, पीतल की गाड़ी, मजदूरों के आवास और कागज का साक्ष्य। इसमें दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ताबूतों के समाधान के साक्ष्य और कागज का साक्ष्य कहाँ से मिला, यह हड़प्पा से मिला हुआ है, हड़प्पा से। आगे देखिए, आयताकार सात अग्निवेदिकाएं, अग्निवेदिकाएं मतलब एक तरीके से हवन कुंड तरीके से, और जुते हुए खेत के साक्ष्य बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जुते हुए खेत के साक्ष्य हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान से मिले हुए हैं। जुते हुए खेत के साक्ष्य का मतलब सीधा सीधा है कि ये लोग खेती भी करते रहे होंगे, है ना। कांच की मिट्टी की चूड़ियाँ, है ना, और सिलबट्टा, सूती कपड़े की छाप, मनके इत्यादि। ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा से। आगे देखिए गोदीवाड़ा। गोदीवाड़ा का मतलब है डकयार्ड। डकयार्ड एक तरीके से आप पत्तन की तरीके से समझ लीजिए, जहाँ से व्यापार होता है समुद्र के किनारे, इस तरीके से समुद्र या किसी नदी के किनारे। गोदीवाड़ा, खिलौना के नाव, मिट्टी के बर्तन पर लोमड़ी का चित्र, धान की भूसी, इसको याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, और मन का उद्योग के साक्ष्य, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ से मिली हुई हैं? लोथल से। लोथल कहाँ पर है? आप पीछे स्क्रॉल करके देखिए, लोथल गुजरात में है ना, भोगवा नदी के तट पर। तो इसमें जो चीज़ अंडरलाइन करें उनको आप बहुत ध्यान से याद करिएगा। गोदीवाड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, और धान की भूसी। धान की भूसी क्यों इंपॉर्टेंट है? धान की भूसी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या हड़प्पा सभ्यता के लोगों को धान का ज्ञान था? क्या वे धान की फसल करते थे? बिल्कुल करते थे, है ना। पाँचवें नंबर पे देखिए क्या क्या मिला है चन्हुदड़ों से। वक्राकार ईंटें, कंघा और रंजन सलाका या लिपस्टिक, चार पहियों वाली गाड़ी, ईंटों पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के निशान और अलंकृत हाथी। और आगे देखिए छठवें नंबर पे खिलौने वाले हल, जौ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जौ। पूछा जा सकता है कि जौ का प्रमाण कहाँ से मिला है, तो जौ के प्रमाण कहाँ से मिले हुए हैं? बनावली से। और तांबे के बाणाग्र। इसमें भी वही चीज़ें आपको दी हुई हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण स्थल और उनकी पुरातात्विक प्राप्तियां। तो इसमें देखिए कुछ चीज़ें, सारी वही चीज़ें हैं जो रिपीट हुई हैं, कुछ चीज़ें नई होंगी तो आप इसको पॉज करके एक बार बहुत ध्यान से पढ़ लीजिए। एक बार हम पढ़ दे रहे हैं, जैसे वर्तमान पाकिस्तान में हड़प्पा, रावी नदी के तट पर क्या क्या मिला है? विशाल चबूतरों वाला छह अन्नागारों की दो कतारें, लिंग योनि के पाषाण प्रतीक, मातृदेवी की मूर्ति, लकड़ी की ओखली में गेहूं और जौ। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, गेहूं, जौ, चावल, सारे चीज़ों के साक्ष्य मिले हैं, इसका मतलब इन फसलों का ज्ञान था। और पासा, पासा मिला है, इसका मतलब कि वह पासा एक खेलने का सामग्री होती है, जैसे हम लोग इस समय खेलते हैं उसी तरीके के पासा से वो लोग भी खेला करते थे। ताम्रतुला दर्पण, इसके अतिरिक्त कांस्य धातु की बनी हिरण का पीछा करते हुए कुत्ते की मूर्ति, लाल बलुआ पत्थर से बना पुरुष धड़ खुदाई में प्राप्त किए गए हैं। आगे देखिए मोहनजोदड़ो से बृहद स्नानागार, अन्नागार, दाह संस्कार के पश्चात समाधान।
दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति, नर्तकी की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति जो हमने आपको ऊपर दिखाई भी थी, और पशुपति की मोहर। गुजरात के धौलावीरा से आगे विशाल जलाशय इंपॉर्टेंट है, जिनको अंडरलाइन कर रहे हैं उसको बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा। स्टेडियम, बांध, है ना। और गुजरात में लोथल से देखिए एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न दिया है, सिंधु घाटी सभ्यता का मैनचेस्टर, गुजरात में लोथल। मैनचेस्टर क्या है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम आपको लास्ट में बताएंगे। गुजरात में लोथल में क्या क्या मिला है? समुद्री व्यापार का महत्वपूर्ण स्थल। आप लोथल को याद रखिएगा, लोथल गुजरात में भोगवा नदी के तट पर है और यह समुद्री व्यापार का एक स्थान था। यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार करते थे। इसे सिंधु घाटी सभ्यता का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। मैनचेस्टर हम अब आपको बता ही दें, मैनचेस्टर सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है और यह इंग्लैंड की एक जगह का नाम है मैनचेस्टर। देखिए और क्या मिला है, गोदी, सावधान के अवशेष को दफनाने की प्रथा, धान की भूसी, अग्निवेदिकाएं, चित्रित मृदभांड, आधुनिक शतरंज, है ना, घोड़े और जहाज की टेराकोटा की मूर्ति, और 45 अंश, 90 अंश और 180 अंश डिग्री कोण मापने वाले उपकरण। आगे देखिए और भी चीज़ें दी हैं। भारतीय सीमा के निकट घग्गर हाकरा की धारा पर स्थित पाकिस्तान में गनेरी वॉल, हरियाणा में राखी गढ़ी, सिंधु घाटी सभ्यता के ये स्थल हैं। आपको ये स्थल भी याद रखने और यहाँ से किस चीज़ का साक्ष्य मिला है इसे भी आपको याद करना है। देखिए हरियाणा में राखी गढ़ी सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है ना। अन्नागार समाधि क्षेत्र नालियाँ, टेराकोटा की ईंटी ईंटें। लेकिन इसमें जो प्रश्न आपका बन रहा है बहुत ही महत्वपूर्ण है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल किसे माना जाता है? राखी गढ़ी कहाँ पर स्थित है? हरियाणा में। अगला स्थल देखिए रोपड़। रोपड़ पंजाब में सतलज नदी के तट पर है। अंडाकार गड्ढे में मानव समाधान के साथ दफन कुत्ता। प्रश्न पूछा जा सकता है कि मानव के साथ दफनाए गए कुत्ते का साक्ष्य कहाँ पर मिला हुआ है? रोपड़ में। राजस्थान में लोथल और कालीबंगा। लोथल गुजरात में स्थित है, राजस्थान में कालीबंगा। देखिए चूड़ी कारखाना, खिलौना गाड़ियाँ, ऊंट की हड्डियाँ, अलंकृत ईंटें, गढ़ी और निचला नगर। और देखिए आगे कुछ गुजरात में सुरकोटदा, ये इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न पूछा जाता है, घोड़े की हड्डियों का साक्ष्य कहाँ मिला है? गुजरात के सुरकोटदा में। हरियाणा में बनावली, सूखी हुई सरस्वती नदी पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सूखी हुई सरस्वती नदी पर खिलौना हल, मतलब जो हल होते थे उनकी एक तरीके से खिलौने वाली आकृति। और जौ के साक्ष्य, जौ फसल के साक्ष्य और लापीस, लजली, अग्निवेदिकाएं, अंडाकार आकार की बस्ती बस्ती, अरीय गलियों वाला एकमात्र नगर, इसको आप याद रखिएगा, अरीय गलियों वाला एकमात्र नगर। हमने आपको बताया था कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो सड़कें होती थीं वह एक दूसरे को समकोण पर काटती थीं। अरीय गलियां कैसे होती हैं? एक कोई केंद्रीय स्थान होता है शहर में और सारी गलियां इस तरीके से उसी स्थान की तरफ आती हैं, ये अरीय आकृति कहलाती है, है ना। एक केंद्रीय कोई स्थान है या कोई पूजा स्थल हो सकता है या कोई तालाब हो सकता है जिसकी सबको ज़रूरत पड़ती हो, और इस तरीके से सड़कें होती थीं जो वो सारी सड़कें उस स्थान की तरफ आती थीं और इनके किनारे घर हुआ करते थे। तो पूछा जा सकता है कि अरीय गलियों वाला एकमात्र नगर कौन सा था? वह था हरियाणा का बनावली। उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर, मेरठ, उत्तर प्रदेश में यमुना के तट पर सिंधु घाटी का सबसे पूर्वी स्थल है। यह हमने आपको शुरुआत में ही बताया था। प्रमुख खोजें तांबे के बने हुए टूटे फलक, मिट्टी की बनी वस्तुएं, नांद पर कपड़े की छाप। अगला देखिए, पाकिस्तान में स्थित मेहरगढ़ को सिंधु घाटी सभ्यता का अग्रदूत माना जाता है। यहाँ मिट्टी के बर्तन, तांबे के औजार मिले हैं। तो एक प्रश्न है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता का अग्रदूत किसे माना जाता है? अग्रदूत मानने का मतलब है कि यह शुरुआती शहरों में से है। अब हम देखते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ। आखिर जो सभ्यता इतने विशाल क्षेत्र में फैले हुई फैली हुई थी, ऐसा क्या हुआ कि इतने सारे लोग अचानक उस क्षेत्र से गायब हो गए, उस क्षेत्र से चले गए, छोड़कर चले गए, या कोई ऐसी प्राकृतिक आपदा आ गई कि अधिकांश लोग मर गए या वहाँ छोड़कर भाग गए। ऐसा क्या हुआ कि सिंधु घाटी सभ्यता ख़त्म हो गई और उसके शहर आज साढ़े चार हज़ार साल वर्ष बाद खुदाई में मिले हैं। आखिर लोग इतनी विशाल क्षेत्र को छोड़कर कैसे जा सकते हैं, है ना। तो इसमें बहुत सारे जो इतिहासकार हैं, जो विद्वान हैं, उन्होंने अपने अलग-अलग मत दिए हुए हैं। कुछ विद्वानों का मत है कि पारिस्थितिकी असंतुलन, मतलब पर्यावरणीय दशाएं इतनी खराब हो गई थी कि वहाँ पर रहना मुश्किल हो गया था, है ना। कुछ विद्वान कहते हैं कि बाढ़ आ गई थी। बाढ़ बिल्कुल एक संभावित कारण हो सकता है, क्योंकि बाढ़ अपने साथ बहुत मिट्टी भी लाती है और पूरे शहर के शहर उसमें दब भी सकते हैं। कुछ विद्वानों का मत है कि नदी का सूख जाना, बिल्कुल सही बात है, नदी पानी, जल ही जीवन है, हम जानते हैं, तो अगर पानी ही नहीं होगा तो जीवन कैसे होगा। नदी सूख जाने पे लोग बाग छोड़ के जा सकते हैं।
कुछ विद्वान कहते हैं कि आर्यों का आक्रमण। आर्य कौन थे? आर्य बाहर से आए थे और जिन्होंने उन पे आक्रमण किया होगा, तो आक्रमण के डर से या भय से वो लोग वहाँ से छोड़ के भाग गए होंगे। तो ऐसे अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत व्यक्त किए हैं, लेकिन आ, किसी एक मत को पूरी तरीके से सही मानना या किसी एक मत को पूरी तरीके से गलत मानना उचित नहीं है। इसमें कई सारे कारण भी हो सकते हैं। हो सकता है बाढ़ भी आई हो, प्राकृतिक कारण भी हो, या हो सकता है कोई महामारी फैल गई हो, विदेशी आक्रमण भी हो सकते हैं। तो इसमें आपसे जो पेपर में जो पूछा जा सकता है कि कौन सा विचार किसमें किसने दिया है। हालांकि ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं, फिर भी इसको एक बार देख लीजिए। आर्यों का आक्रमण, गार्डन चाइल्ड एवं व्हीलर, पारिस्थितिकी असंतुलन, फेयर सर्विस, नदी मार्ग में परिवर्तन, एम एस वत्स, बाढ़, मैके और एस आर राव, घग्गर नदी का सूख जाना, डी पी अग्रवाल, भूकंप एवं जल प्लावन, राइक्स एवं डेक्स, वर्षा में कमी, आस्टाइन। इन विद्वानों ने अपने अपने मत दिए हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन किस तरीके से हो गया। देखिए, इस वीडियो में हमने ज़्यादातर चीज़ें सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देख ली हैं, लेकिन अभी बहुत सारे प्रश्न इससे बन सकते हैं। यह वीडियो निश्चित तौर पे आपको सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में एक ओवरव्यू बनाने में बहुत मदद करेगी, परंतु इतना ही काफ़ी नहीं है। बहुत सारे प्रश्न अभी इससे बनते हैं और इन सारे प्रश्नों को जो इस टॉपिक से बन रहे होंगे, इस लेक्चर में जो प्रश्न आए हैं या इस लेक्चर में जिन चीज़ों को शामिल नहीं किया है, उन सारे क्वेश्चनों को लेके हम बहुत सारे MCQs भी तैयार करेंगे और अपने आगे आने वाले वीडियो में हम आपको वो सारे MCQs, वो सारे प्रश्न देंगे और आपकी पूरी तैयारी को कंप्लीट करवाएंगे, जिससे आप पेपर में बेहतर कर सकें। Thank you so much for listening.